आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ नमस्कार दोस्तों, हम पढ़ रहेते कहानी काबुली पाला इस कहानी के लेखक है, महान लेखक प्रसीद रवींद्रनाथ टैगोर जी दोस्तों, इस कहानी के पिछले भाग में, यानि भाग एक में हमने पड़ा कि जो लेखक की पुतरी है मिनी, वे शुरू आती दोर में काबुली वाले से डरती है उसे लगता है कि काबुली वाला उसे पकड़ कर ले जाएगा फिल लेखक बताते हैं बाद में कि मिनी और काबुली वाले के बीच में बहुत घनिष्ट मित्रिता हो जाती है और वे बहुत सारी बाते आपस में करते है इस पर जो मिनी की मा है वे काबुली वाले पर शक करती है उसे लगता है कि जो काबुली वाला है वे मिनी को उठा कर यानि उसे गिटनाप करकर ले जा सकता है इस पर जो लेखक है वे मिनी के मा को निश्चिंत होने के लिए कहते है कि काबुली वाले से डनने की जरूत नहीं ह और आगे जो लेखक है वे काबुली वाले और निनी के इस नहे के बारे में हमें बताते हैं पढ़ते हैं इस कहानी के भागदो को यानि आखरी भाग को जानेंगे कि आगे काबुली वाले के बारे में लेखक ने हमें क्या जानकारी दी है हर वर्ष माग के महिने के बीचो बीच रहमत अपने देश चला जाता माग का महिना क्या होता है माग का महिना हिंदू कलेंडर में आने वाले एक महिने का नाम है जो जनवरी के अंत से और फरवरी के अंत तक चलता है लेखक बता रहे हैं कि माग के महिने में हर साल जो रहमत है काबुली वाला है वे अपने देश चला जाता इस समय वे अपना सारा उधार रुपिया बसुल करने में जुटा रहता लेखक बता रहे हैं कि इस समय वे अपना सारा उधार दिया हुआ पैसा बसूल कन्ने में जुटा रहता लेकिन फिर भी एक बार वे मिनी से जरूर मिल जाता जिस दिन सुभा समय नहीं मिलता तो शाम को आप पहुंचता लेखक बता रहे हैं कि जब उसके पास समय नहीं रहता तब भी वे मिनी से जरूर मिलने आता था जिस दिन सुभे उसके पास समय नहीं होता तो मिनी से मिलने के लिए तो वे शाम को लेखक के घर मिनी से जरूर मिलकर जाता था कभी कभी अंधेरे कमरे में उसे बैठा देखकर सचमुच भैसा लगता लेकर बता रहे हैं कि काबुली वाले को अंधेरे कमरे में बैठा देखकर उन्हें डर सा लगता भैकार दोता है डर अब डर क्यों लगता था क्योंकि जो काबुली वाले की डाड़ी है लंबी-लंबी और लंबे-लंबे बाल है, उसको देखकर लेखक बता रहे हैं कि जब आ अंधेरे कमरे में बैठता तो उनका मन जो है लेखक का मन जो है फिर्दे जो है परिसंता से यानि खुशी से जूम हुटता एक दिन सवेरे मैं अपने कमरे में बैठा पढ़ रहा था तभी सड़क पर बड़े जोर का हल्ला सुनाई पढ़ा लेखक एक दिन की बात बता रहे हैं एक दिन उनके साथ क्या हुआ एक दिन वे सवेरे अपने कमरे में बैठे थे और पढ़ाई कर रहे थे तभी सड़क पर उन्हें बड़े जोर की चोर सुनाई देता है आख उठाई तो देखा दो पहरे वाले अपने रहमत को बांदे लिए आ रहे हैं उन्होंने आख उठाई सड़क की और देखा तो उन्होंने क्या देखा जो पहरे वाले है पुलीस वाले है वे अपने रहमत यानि काबुली वाले को बांदे लिए आ रहे हैं अब पुलिस वाले उसको बांद कर क्यों ले जा रहे हैं आईए देखे उसके पीछे तमाशविन लड़कों की टोली चली आ रही है अब उसके पीछे यानि दो पुलिस वाले और रहमत के पीछे जो तमाशविन लड़के होते हैं मोले के घली मोले के वे हल्ला मचाते हुए चले आरे हैं ठेथे cmtish Case अधिर और होड़े करें त मैंने बाहर आकर पहरे वालों को रोक पूछथा मामला क्या है लेखग बता रहे की रेमत के शरीर और कपड़ों पर खुन के धबबे लगे हुए है दाग लगे हुए है और उन्होंने देखा कि एक पुलिस वाले के हाथ में क्या है खुन से सना हुआ एक चाकू है छूरा करत होता है चाकू तबी पुलिस वाले से लेखक पूछते है कि पडोसी ने रामपुरी चादर के लिए रहमत से कुछ रुपिया उधार लिया था उसने जूट बोलकर रुपिया उधार लिया था तथा रुपिया देने से इंकार कर दिया और इसी बात को लेकर कहा सुनी करते करते रहमत ने उसके चुरा भौक दिया यहां बता रहे हैं कि मामला क्या है मामला यह था कि एक बार क्या हुआ एक बार लेखक के पडोसी ने रामपुरी चादर के लिए रहमत काबुली वाले से कुछ रुपिया उधार लिया था उसने यानि लेखक के पडोसी ने वह पैसा जूट बोल कर काबुली वाले से उधार लिया था और जब रह रहमत काबुली वाले ने पड़ोसी के पेट में छूरा भोंक दिया यानि उसके पेट में छूरा गुसा दिया चागु गुसा दिया इसी कारण जो पुलीस वाले है रहमत को पकड़के जेल में ले जा रहे हैं रहमत उस जूटे आदमी को तरह तरह की गालिया दे रहा था त तभी मिनी घर से बहार आती है और काबुली वाले को देखकर चिलाती है और कहती है काबुली वाले वो काबुली वाले पलक मारते रहमत का चहरा आनंद से खिल उटा उसके कंदे पर आज जोली नहीं थी इसलिए उसके बारे में कुछ पूछा नहीं जा सकता था मिनी ने छू कि उसको पुलिस पकड़ के ले जा रही थी लिए मुझी ने जोले के बारे में कुछ नहीं पूचा। उसने क्या पूशा इसने पूचा काईली वाले से कि तुम सशुराल जहोगे। इस पर काईली वाला जवाब देता है। रहमत ने हसकर कहा वही जा रहा हूँ यानि ससुराल जा रहा है कौन काबुली वाला रहमत मिनी को उसका जवब हसी भरा नहीं लगा अब मिनी तो समझ नहीं पाई कि ससुराल क्या होता है और वह क्यों जा रहा है इसलिए वह हस्ती भी नहीं है वे हाथ दिखा कर बोला ससुर क मारता पर क्या करूं हाथ बंदे है वे कहता है मिनी से कि मैं ससुर को घूसा मारता नेकिन मेरे हाथ में हद कड़ी है मेरे हाथ बंदे हुए है छूरा मानने के अपराद में रहमत को कई वर्षों की जेल हो गई यानि वे जेल में कई वर्षों के लिए चला गया रहमत मैं उसक को भूल जाती है धीरे धीरे उसके नई मित्र बनते गए उम्र भढ़ने के साथ साथ एक एक करके सक्या जुटने लगी यहां लेकग बता रहे हैं कि धीरे धीरे उसके नई मित्र बने नई दोस्त बने और उम्र भी उसकी भढ़ते गई उसकी आयू भढ़ते गई और एक एक उसकी सहीलिया जुटने लगी उसके साथ मेरे साथ अब वह पहली जैसी बातचित नहीं करती लेखक बता रहे हैं कि जो मीनी है वह बड़ी हो जाती है और थोड़ी-थोड़ी समझधार होने लग जाती है अब वह लेखक से उस तरह से बात नहीं करती थी जिस तरह से वे 5 वर्ष की आयू में किया करती थी मैंने तो उसके साथ एक परकार की कुट्टी कर ली थी यानि लेखक बता रहे हैं कि एक परकार से वे नराजगी मीनी से करने लग गए थे भहुत सुभाबनी सुभाती सुहाबनी सुभाती लेखक एक सुभा के बारे में बता रहे है आज मेरे घर में शेहनाई बज उठी थी लेखक बता रहे है कि आज उनके घर में शेहनाई बज रही है यानि उनके घर में कोई कारिकरम हो रहा है वे भी शादी का कारिकरम हो रहा है आये जाने किसकी शादी लेखक की घर में हो रही है उसके स्वर मेरे हिट्दे को अंदर से रूला रहे थे यानि किसी के स्वर जो लेखक के हिट्दे को लेखक के मन को रूला रहे थे वो भी अंदर से फिर लेखक बताते हैं मेरी लाडली बेटी मुझसे विदा होने जा रही थी आज मेरी मिनी का विवा था यानि उनकी मिनी के विवा का दिन आ जाता है और लेखक बता रहे हैं कि मिनी के सुवर मिनी के सुवर लेखक के हिर्दे को अंदर से रूला रहे थे लेखक बताते हैं कि उनकी लाडली बेटी का आज आज शादी थी सवेरे से ही विवा की तयारिया हो रही थी मैं भार के कमरे में बैटा हिसाब देख रहा था तब ही रहमत आकर सलाम करके खड़ा हो गया सवेरे से ही सुबा से ही शादी की तयारिया हो रही थी जो लेखक है वे कमरे में बैठकर हिसाब किताब देख रहे थे साधी का तब ही क्या होता है तब ही जो है काबुली वाला रहमत है वे खड़ा हो जाता है लेखक के सामने और उन्हें सलाम करता है यानि नमस्ते करता है मैं पहले उसे पहचान नहीं सका लेखक बता रहे हैं कि पहले उस रहमत को वे पहचान नहीं सके थे उसके पास ना वे जोली थी ना उसके वे लंबे बाल अब लेखक जो है काबुली वाले को पहचान नहीं पाएते क्योंकि उसके पास नहीं जोला था और नहीं उसके अब लंबे बाल रहे थे शरीर भी कमजोर हो गया था आकिर उसकी हसी देखकर उसे पहचाना उस काबुली वाले का शरीर जेल में रहकर कमजोर हो गया था लेखक ने उसकी हसी देखकर काबुली वाले को पहचाना लेखक आगे कहते है मैंने कहा क्यों रहे रहमत कब छूटा लेखक ने काबुली वाले रहमत से कहा कब जेल से छूटा काबुली वाले ने जवाब दिया कल शाम को जेल से छूटा हूँ बात सुनकर कानों में जैसे खटका हुआ यानि बात सुनकर रहमत की बाते सुनकर जो लेखक को थोड़ा बुरा सा लगता है अब बुरा क्यों लगा आईए सुने आज के शूब दिन यह आदमी यहां से चला जाता तो अच्छा होता मैंने उससे कहा आज हमारे घर में एक काम है मुझे बहुत से काम करने है आज तुम जाओ अब लेखक को इस बात से बुरा लगता है क्योंकि वे जेल से चूटा हुआ एक अपरादी है और एक अपरादी उनके घर पर आयता इस बात से लेखक को बुरा लगता है वे कहते है काबुली वाले से की आज हमारे घर में एक काम है यानि कारेकरम हो रहा है मुझे बहुत सारे काम है आज तुम यहां से जाओ वे काबुली वाले को जाने के लिए कहते है बात सुनते ही वे चल दिया और दर्वाजे के पास पहुंच कर बोला क्या एक बार मुझे को नहीं देख सकूँगा बात सुनते ही वे जो रहमत है वे हमां से चला जाता है दरवाजे के पास पहुंच कर वैं लेखक से पूचता है बोलता है कि क्या एक बार वैं मुन्नी को यानि मिनी को नहीं देख सकेगा शायद उसे विश्वास था मिनी अब भी वैसी ही होगी ननही सी बच्ची जो पहले की तरह ही काबुली वाले कहती हुई दोड़ी आईगी बच्चों जैसी हसी भरे बाते करेगी अब रहमत जो है काबुली वाला क्या समझ रहा था उसे ऐसा विश्वास हो था कि जो मिनी है वै अब भी छोटी ही होगी और वै अब भी काबुली वाले काबुली वाले कहेगी और काबुली वाले से बच्चों जैसी बाते करेगी हसी मजा करेगी वै पहले की तरह उसके लिए किसी से मांग चांग कर एक डिबा अंगुर और किश्मिश बदाम लाया था वै मिनी के ल ぜं मिल नहीं सकेगी वiałem उससे कहते हैं कि आज घर में कारिकरम है मिनी है वह किसी से भी नहीं मिल पाई गी वे दुखी मन से सलाम बाबू कह कर दर्वाजे के बाहर चला गया अब वए दुखी मन अपना करकर करके दर्वाजे से बाहर चलने के लिए खड़ा होता है मुझे अपने मन में ना जाने कैसा एक दर्द महसूस हुआ सोचा उसे वापस बुलवा लू तब ही देखा वे खुद लोटा आ रहा है लेखक को यू रहमत को जाते हुए देखना बुरा लग रहा था उन्हें लग रहा था कि उन्हें एक दर्द महसूस हो रहा है उन्होंने सोचा कि क्यों ना वे उस काबुली वाले को वापस बुला ले लेकिन तब ही वे देखते है कि काबुली वाला खुद वापस चला आ रहा है अब वे वापस क्यों आ रहा है आए जाने पास आकर बोला पास आकर लेखक से बोला ये अंगूर और थोड़े से किश्मिश बदाम मुन्नी के लिए लाया था दे दीजिएगा वे अपने अंगूर और किश्मीश पदाम लेखक को देता है और कहता है कि ये मैं दोनों चीजे मुन्नी के लिए लाया था ये मुन्नी को दे दीजिएगा उन्हें लेकर जब मैं दाम देने लगा तो वे मेरा हाथ पकड़ कर बोला मुझे पैसा मत दीजिए बाबू जिस तरह तुमारी एक लड़की है उसी तरह देश में मेरी भी एक लड़की है मैं उसी का चहरा याद करके तुमारी मुन्नी के लिए थोड़ी मेवा लेकर आया हूँ सोदा करने नहीं जब किश्मिश और बदाम का और अंगूर का पैसा लेखक देते है काबूली वाले को तो काबूली वाला कहता है कि मुझे इसका दाम मत दो और लेखक का हाथ पकड़ कर बोलता है कि जिस तरह तुमारी एक लड़की है मिनी उसी तरह देश में मेरे देश में मेरी भी एक लड़की है मैं तुमारी मिनी में अपनी पुत्री देखता हूँ इसलिए मैं उसके लिए थोड़ी मेवा लेकर आया हूँ मैं सोदा करने यहाँ पर नहीं आया हूँ यह कहते हुए उसने अपने कुर्टे में कहीं चाती के पाथ से महले कागच का एक टुकडा निकाला और बहुत सावधानी से उसकी तहे खोल कर मेरी टेबल पर बिचा दिया लेखक बताते हैं कि रह्मत कबुली वाले ने क्या किया रह्मत कबुली वाले ने अपने कुर्ते में से एक मेला कागच का टुकडा निकाला और भहुत साथदानी से लेखक की टेबल पर फैला कर रख दिया देखा कागच पर किसी नन्हे हाथ की चाप थी। उस कागच पर लेखक ने देखा कि उस कागच पर किसी नन्हे बच्चे की हाथों के निशान थे। अपनी प्यारी बिट्या के हाथ की इसी यादगार को सीने से लगाए रहमत कलकत्ता की सड़कों पर मेवे बेचने आता। यानि दिल में अमरित की दारा भै रही है। देखकर मेरी आँके चलचला आई। यानि इस द्रिश्य को देखकर लेखक रो पड़ते हैं। उनकी आँखों में आसु आ जाते हैं। उस समय मैंने समझा कि जो वे है वही मैं हूँ। वे भी पिता है मैं भी पिता हूँ। लेखक सोचते है कि जो इस समय वे भी एक है और मैं भी उसी की जगा पर हूँ। वे भी एक पिता है और मैं भी एक पिता हूँ। मैंने उसी समय मीनी को भीतर से बुलवाया। अब लेखक ने काबुली वाले को देखने के लिए मीनी को बुलवाते है भीतर से। शादी की लाल साड़ी पहने माथे पर चंदन लगाए भहू वेश में मीनी लज्जा से मेरे पास आकर खड़ी हो गई। अब मीनी अंदर से आती है लाल साड़ी पहन कर और माथे पर उस चाता कि मीनी छोटी सी होगी लेकिन वे उस बड़ी मीनी को देखता है जिसकी आज साधी है उसको देखकर सक पका जाता है अपनी पुरानी बाचित नहीं जमा पाया अंत में हसकर बोला मुन्नी तू से सुराल जाएगी और वे सोचा कि अब मैं पुरानी बाते हसी मजा की मुन्नी से यानि मिन्नी से नहीं कर सकता और वे हसकर बोलता है मुन्नी तू से सुराल जाएगी रहमत का प्रिशन सुनकर लज्जा से लाल होकर मिनी मुझ फेर कर खड़ी हो गई मुझे काबुली वाले और मिनी की पहली बेट याद हो आई और मैं कुछ दुखी हो उटा अ बेट की आद आ जाती है जब वे पहली बार मिले थे और वे उन बातों को सोचकर लेखक दुखी हो उटते हैं मिनी के चले जाने पर घहरी सांस लेकर रहमत जमीन पर बैट गया अचानक उनकी समझ में साफ आ गया इसी बीच उसकी बेटी भी इसी तरह बड़ी हो गई होग इन आठ वर्षों में उसकी पुत्री पर क्या बीती होगी यह भी भला कोई जानता है उसका चहरा दुख और चिंता से भर उटा अब वे कहता है कि इन आठ वर्षों में में उसकी पुत्री पर क्या बीती होगी यह कोई नहीं जानता और उसका चहरा इस सोच विचार में द देश लोट जाओ तुम्हारा मिलन सुक मेरी मिन्नी का कल्याण करे अब लेखक दुखी होते है क्योंकि पिता और पुत्री का मिलन करवाना वह सार्थक समझते हैं वह रहमत को रुपिया देते हैं कुछ अपने देश वापस लोटने के लिए और वह उससे कहते हैं रहमत यह पैसे और तुम अपनी लड़की के पास अपने देश लोट जाओ तुम्हारा पिता पुत्री का मिलन मेरी मिनी के लिए कल्याण कारी होगा यानि सुकदाई होगा भविश्य में तो दोस्तों यह थी कहानी काबुली वाला इस कहानी में लेखक टैगोर जी ने काबुली वा को भी गिराया है क्योंकि काबुली वाला एक मुसल्मान है जबकि मिनी हिंदु धर्म से संबंदित है यहां धर्म का मतवेत लेखक ने खतम किया है हमने जाना कि किस परकार मिनी और काबुली वाला आपस में घनिष्टा के साथ बाते करते हैं कई बाते करते हैं मित्रता उन होती है कबुल वाले की सबी बाते बहुर चुकी होगते और यह बात सुनकर कबुली वाला बहुत दुखी होता है जैसे उसके पुत्री विदा हो रही और बैवनि accent को उतले के लिखक करने दरशानें तो दोस्तों यह थी कहानी काबुली वाला जन्यवाद